नमस्कार, आपका abhay study में स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे प्रतियोगिता दर्पण के सार संग्रह से प्रत्येक दिन एक सेट, जिसमें आपके सभी विषयों से इसमें 10-10 प्रश्न दिए गए हैं और सभी जो प्रश्न हैं आपको ध्यान रखेंगे सरल प्रकृति से लेकर मध्यम और कठिन प्रकार के प्रश्न सम्मिलित किए गए हैं। यह आपको Bihar SI mains, BPSC, UPSC, UPPCS सभी exam के लिए सामान्य रूप से उपयोगी है और इसमें प्रश्न जो हैं सभी विषय से दिए गए हैं। आपको कृषि हो, जैव विविधता हो, विविध प्रश्न हो, खेल कूद हो, सभी प्रकार के प्रश्नों को इसमें सम्मिलित किया गया है और इस तरह से जो इतिहास भूगोल ये है तो, तो सम्मिलित किया ही गया है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इसमें देखते हैं आपको पहला प्रश्न पहले भारतीय इतिहास एवं संस्कृति से। तो कनिष्क बौद्ध धर्म के किस संप्रदाय का अनुयायी था? तो यह महायान का था। बौद्ध धर्म में दो संप्रदाय थे, एक हीनयान और महायान। प्रथम जैन समिति किसने आहूत की थी? तो स्थूलभद्र ने की थी। यह 300 ईस्वी पूर्व में हुआ था, ध्यान रखेंगे। एक्सला-शैपेल 1748 की संधि का क्या परिणाम हुआ? तो प्रथम कर्नाटक युद्ध की समाप्ति एवं अंग्रेजों को मद्रास पुनः प्राप्त हो गया। और ध्यान रखेंगे कर्नाटक का तीन युद्ध हुआ था, तीन युद्ध हुआ था आपको एक हो जाएगा 46 से लेके 48 तक, उसके बाद आपको हो जाएगा 48 से लेके आपको 56 तक, उसके बाद हो जाएगा आपको 56 से लेके तिरसठ तक हो जाएगा। तो इसमें जो संधियाँ हुई थी तो ए पा पे, यानी कि पहले जो कर्नाटक युद्ध था एक्सला सेपेल की संधि हुई थी, द्वितीय कर्नाटक युद्ध में आपको पांडिचेरी की संधि हुई थी और तृतीय कर्नाटक युद्ध में आपको पेरिस की संधि हुई थी। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें भगवती सूत्र किस धर्म से संबंधित है? यह जैन धर्म से संबंधित है। भगवती सूत्र से ही आपको वो आपको 16 महाजनपदों का जानकारी मिलता है और बौद्ध ग्रंथ जो कि अंगुत्तर निकाय, अंगुत्तर निकाय, इससे भी आपको 16 महाजनपदों की जानकारी मिलता है, आप ध्यान रखेंगे। मेगास्थनी द्वारा उल्लिखित एग्रोनोमाई कौन थे? तो नगर के अधिकारी थे और मेगास्थनी जानते ही हैं, इसका वर्णन जो किया है इंडिका पुस्तक में किया है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। सीरिया का राजदूत डायमेकस किस मौर्य शासक के दरबार में आया था? तो यह बिंदुसार के दरबार में आया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किस चोल शासक की उपाधि गंगईकोंड थी? तो राजेंद्र प्रथम की थी, राजेंद्र प्रथम की। यह चोल वंश का प्रतापी शासक था। इसने न केवल भारत बल्कि श्रीलंका पर भी अपना अधिकार जमाया हुआ था। अब नेक्स्ट देखिए, कुब्बल उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने कराया? तो कुतुबुद्दीन ऐबक। कुब्बल उल इस्लाम मस्जिद तो कुतुबुद्दीन ऐबक। एलोरा का प्रसिद्ध कैलाश मंदिर बनवाया था तो कृष्ण प्रथम ने बनवाया था। यह राष्ट्रकूट वंश का शासक था, ध्यान रखेंगे। और एलोरा का जो प्रसिद्ध कैलाश मंदिर है भगवान शिव को समर्पित है। अब नेक्स्ट देखते हैं, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का यादव शासक कौन था? तो देवगिरी का यादव शासक जो था रामचंद्र देव था। कौन था? रामचंद्र देव। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं इसमें राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन, तो इससे निश्चित रूप से प्रत्येक एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उदारवादी युग में भारतीय ग्लेडस्टोन की उपाधि दी गई है, तो दादा भाई नौरोजी को दी गई है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और धन निष्कासन का सिद्धांत इन्होंने ही दिया था, कब? तो उन्नीस सौ आपको अठारह सौ अड़सठ में दिया था। कब दिया था? अठारह सौ अड़सठ में। उस समय बीस रुपया भारत के लोगों की प्रतिवर्ष की आय बताई थी। सुभाष चंद्र बोस ने स्वाधीन भारत की अस्थायी सरकार के गठन की घोषणा की थी, तो 21 अक्टूबर 1943 को। भारत की जनगणना अठारह सौ इक्यानवे में जनगणना आयुक्त थे तो गेटे थे, और नियमित रूप से जो जनगणना हुई थी रिपन के समय में हुई थी, कब? तो अठारह सौ इक्यासी में। शुरुआत हुई थी आपको लॉर्ड मेयो के समय में। लॉर्ड मेयो के समय में कब? तो यह हुई थी आपको अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। अब नेक्स्ट देखिए, इंडियन ओपिनियन पत्रिका के प्रथम संपादक थे तो मनसुख लाल नजर, और इसकी जो शुरुआत की थी महात्मा गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका से उन्नीस सौ आपको तीन में किया गया था। अब नेक्स्ट देखिए, उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत विभाजन के बाद किसे संयुक्त रक्षा समिति, जिसे सैनिक कर्मचारियों, हथियारों व युद्ध सामग्रियों के विभाजन की जिम्मेदारी सौंपी गई थी, का सर्वोच्च सेनापति बनाया गया? तो यह रेड क्लिफ को बनाया गया। और भारत और पाकिस्तान के बीच में सीमा का निर्धारण इन्होंने ही किया था। और भारत और बांग्लादेश के बीच में कौन सीमा है? तो रेड क्लिफ ही है, क्योंकि बांग्लादेश उस समय पाकिस्तान ही था। बंगाल के विभाजन के समय बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? तो सर एंड्रयूज फ्रेजर, इसे पूछा गया है, इसे आप ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, ब्रिटिश पत्रकार एच डब्ल्यू नेविन्सन जुड़े थे तो स्वदेशी आंदोलन से जुड़े थे। जलियांवाला बाग नरसंहार पर कांग्रेस जांच समिति की रिपोर्ट के प्रारूप लिखने का कार्य सौंपा गया था तो महात्मा गांधी को सौंपा गया था। यह घटना कब घटी थी? तो सभी लोग जानते हैं तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को घटी थी। उस समय आपको चेम्सफोर्ड वायसराय था। अब नेक्स्ट देखिए, अगला प्रश्न इसमें देखेंगे हम लोग। तो महात्मा गांधी के साथ किस मुसलमान ने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी? तो शौकत अली, ध्यान रखेंगे। महात्मा गांधी ने अपनी में से किस पुस्तक में ब्रिटिश पार्लियामेंट को बांझ का बांझ का बेस्या कहा? तो हिंद स्वराज में, जब वो ब्रिटेन से दक्षिण अफ्रीका जा रहे थे तो उस जहाज पर ही हिंद स्वराज की रचना की और उसमें ब्रिटिश साम्राज्य को बांझ और बेस्या कहकर संबोधित किए हैं। अब देखते हैं भारतीय राज व्यवस्था एवं संविधान से प्रश्न, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो भारत के संविधान में संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, जो नागरिकों को उनके अधिकारों के लिए किसी भी व्यक्ति यहाँ तक कि सरकार के खिलाफ खड़े होने का अधिकार देता है। यह कौन से अनुच्छेद में है? यह अनुच्छेद बत्तीस में है। अनुच्छेद बत्तीस के तहत पांच प्रकार की रिट उच्चतम न्यायालय में दायर की जा सकती है और अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत आपको उच्च न्यायालय में पांच प्रकार की रिट दायर की जा सकती है। यह हमेशा मौलिक अधिकार के परिप्रेक्ष्य में होता है।
लॉकडाउन के दौरान भारत सरकार के द्वारा प्रयुक्त असाधारण शक्तियों को विधिक आधार निम्नलिखित में से किस कानून से प्राप्त हुआ है? तो यह प्राप्त हुआ है, आपको ध्यान रखना है कि डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 और एपिडेमिक डिजीजेज एक्ट उन्नीस अठारह सौ संतानवे। ध्यान रखें कैसे याद कीजिएगा, तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ संतानवे में। और इसे कैसे याद कीजिएगा, तो आरटीआई कब आया था? तो आरटीआई जो आया था 2005 में ही आया था। विधायी प्रक्रिया का एक नियम जिसके तहत गति और बहस रोक दी जा सकती है, संसदीय शब्दावली के रूप में जाना जाता है, तो समापन के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं इसमें देवेंद्र पांडे समिति किससे संबंधित है? तो वन अधिकार अधिनियम से संबंधित है। कौन? तो देवेंद्र पांडे समिति। संविधान के अधिनियम से पहले लागू होने वाले सभी कानून मौलिक अधिकारों के साथ असंगतता की सीमा तक शून्य होंगे। अनुच्छेद तेरह वन का सार जो इसे उद्धृत करता है रखा जा सकता है न्यायिक समीक्षा के अंतर्गत। कहने का तात्पर्य हुआ कि जो भारत के आज़ादी से पहले के जो कानून थे या बाद के, जो भी अनुच्छेद तेरह का अल्पीकरण करता है या उसे कम करने की कोशिश करता है तो माननीय सुप्रीम कोर्ट उसे जांच करेगा और न्यायिक समीक्षा के अंतर्गत उसे असंवैधानिक घोषित भी कर सकता है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। और खुद के दिए हुए फैसले पर अनुच्छेद एक सौ सैंतीस के तहत न्यायिक समीक्षा की जाती है। अब नेक्स्ट देखिए, माननीय सुप्रीम कोर्ट द्वारा संविधान में संशोधन करने के लिए बिल को राष्ट्रपति के सामने सहमति देने से पहले किस सदन में पेश किया जाना चाहिए? तो लोकसभा और राज्यसभा में पेश और पारित किया जाना चाहिए। कोई भी विधेयक पहले लोकसभा और राज्यसभा में पेश करने के बाद पारित किया जाना चाहिए, तभी राष्ट्रपति को भेजा जाता है। यह आपको ध्यान रखेंगे, संविधान संशोधन विधेयक बिल के बारे में कह रहा है, लेकिन जहां वहीं धन विधेयक के बारे में होता है तो धन विधेयक पर पहले राष्ट्रपति का सिग्नेचर होता है, उसके बाद ही लोकसभा में पेश होता है और चौदह दिन राज्यसभा में रहने के बाद पारित ही मान लिया जाता है। अब नेक्स्ट देखिए, संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। अंग्रेजों, अंग्रेजी को भी, अंग्रेजी को भी आधिकारिक कार्यों के लिए प्रयोग किया जाएगा। यह किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 343 के वन में है, ध्यान रखेंगे। संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 343 के वन में है। किस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने बंद को गैरकानूनी बताया? क्योंकि वे राष्ट्रीय नुकसान के अलावा संविधान के अनुच्छेद उन्नीस वन और 21 का उल्लंघन करते हैं। तो मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी बनाम भारत कुमार और अन्य के संबंध में अनुच्छेद उन्नीस के वन में क्या है? तो प्रेस की स्वतंत्रता है, बोलने की स्वतंत्रता है, ध्यान रखेंगे। और अनुच्छेद दो में क्या है? तो अनुच्छेद दो में है कि बिना हथियार के संघ बनाने की स्वतंत्रता, बोलने की स्वतंत्रता है, ध्यान रखेंगे। अब उसके बाद देखते हैं अनुच्छेद इक्कीस में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता है। क्या है? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता है। अब नेक्स्ट देखिए, आगे देखते हैं इसमें तो केंद्र और राज्यों के अंतर्गत सेवा के संबंध में प्रसाद का सिद्धांत किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद आपको 310 में है। और 312 में क्या है? अखिल भारतीय सेवा। और 315 में क्या है? तो 315 में है आपको संघ लोक सेवा आयोग। कौन सा मौलिक अधिकार भारत के संविधान की आवश्यक बुराई को शामिल करने के लिए भी जाना जाता है? तो कुछ मामलों में गिरफ्तारी और हिरासत के खिलाफ संरक्षण। अब नेक्स्ट देखिए, अब हम लोग पढ़ेंगे भारत एवं विश्व के भूगोल से, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो भारत स्थित है, तो भारत स्थित है आपको ध्यान रखेंगे आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच, और आपको देशांतरीय दृष्टि से हो जाएगा अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट। इसका क्या तात्पर्य हुआ कि जैसे देखिए यह जो हुआ कि आठ डिग्री चार मिनट कहाँ है, यहाँ है, कहाँ, कन्याकुमारी में है, कन्याकुमारी या इसे केप कोमोरिन भी कहा जाता है। उसके बाद यह लद्दाख में हो जाएगा, लद्दाख में कहाँ हो जाएगा तो सैंतीस डिग्री आपको सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश हो जाएगा लद्दाख में, और अड़सठ डिग्री सात मिनट तो अड़सठ डिग्री जो सात मिनट है यहाँ हो जाएगा कच्छ गुजरात में, इसे गौर माता भी कहा जाता है। और संतानवे डिग्री पच्चीस कहाँ हो जाएगा तो संतानवे डिग्री पच्चीस हो जाएगा यहाँ अरुणाचल प्रदेश में, इसे आपको किबुथू कहा जाता है। ध्यान रखेंगे किबुथू या वलांगू भी कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। यह पूछा भी जाता है कि आठ डिग्री चार मिनट भारत के किस राज्य में है, तो तमिलनाडु में कन्याकुमारी केप कोमोरिन कहा जाता है, इसको आप ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, डार्लिंग श्रृंखला ऑस्ट्रेलिया के किस तट पर अवस्थित है, तो दक्षिणी पश्चिमी तट पर स्थित है, ध्यान रखेंगे। भारतीय संघ की दक्षिणतम सीमा इंदिरा पॉइंट स्थित है, तो अंडमान निकोबार में, और जो इंदिरा पॉइंट है ध्यान रखेंगे आपको छः डिग्री चार पाँच मिनट पर स्थित है, और इसे इंदिरा पॉइंट कब रखा गया तो उन्नीस सौ आपको पचासी में रखा गया। तो इसके पहले इसका क्या नाम था, तो इसके पहले इसका नाम था आपको पार्सन पॉइंट और पिगमेलियन पॉइंट इसका नाम था इंदिरा पॉइंट का। अब इसमें नेक्स्ट देखते हैं कि भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है, तो इंदिरा कॉल, यह कहाँ है, लद्दाख में है, ध्यान रखेंगे। और कितना है तो सैंतीस डिग्री आपको छः मिनट हो जाएगा, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। भारत की सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ है, तो यह बांग्लादेश के साथ है, और कितना है तो चार हज़ार आपको छियानवे किलोमीटर है। और सबसे कम किसके साथ है तो एक सौ छः किलोमीटर आपको अफगानिस्तान के साथ हो जाएगा। डूरंड रेखा किन दो देशों के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, तो यह भारत और अफगानिस्तान के बीच में है। इसका निर्धारण आपको अठारह सौ छियानवे ईस्वी में हुआ था। भारत और चीन के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा कौन सी है, तो यह मैकमोहन रेखा है। जब प्रथम विश्व युद्ध का शुरुआत हुआ था तो उसी समय उन्नीस सौ चौदह में इसका निर्धारण हुआ था, इसे भी आप ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है, तो रेड क्लिफ रेखा है, और इसका निर्धारण हुआ था आपको उन्नीस सौ सैंतालीस में।
आकार के हिसाब से सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो बृहस्पति है। और सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन है? तो यह आपको ध्यान रखेंगे गैनीमीड है, गैनीमीड है। और गैनीमीड किसका उपग्रह है? तो बृहस्पति का ही उपग्रह है। पृथ्वी पर समुद्र तल से सबसे गहराई वाला स्थान कौन सा है? तो मेरियाना ट्रेंच है, ध्यान रखेंगे यह कहाँ है? तो यह आपको प्रशांत महासागर में हो जाएगा। और इसकी गहराई कितना है? तो ग्यारह हज़ार आपको तैंतीस मीटर है, ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर, कहीं कहीं बाईस देता है, तो आप इसे ध्यान रखेंगे। अब हम लोग देखते हैं पर्यावरण एवं जैव विविधता से, जो कि इससे भी प्रश्न काफ़ी मात्रा में अब पूछे जा रहे हैं। तो भारत में अवस्थापित होने वाला पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन है? तो कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है। और इसकी स्थापना कब होती है? तो उन्नीस सौ छत्तीस में। और कहाँ है? तो यह आपको उत्तराखंड में है। ओजोन बायोस्फीयर को बचाती है तो अल्ट्रावायलेट किरणों से, यानी कि पराबैंगनी किरणों से पृथ्वी की रक्षा करती है ओजोन। और ओजोन परत जो मापने की इकाई है डॉब्सन है, और इससे सड़ी मछली की तरह गंध आती है, ध्यान रखेंगे। और यह समताप मंडल में स्थित होती है। जैव विविधता का अर्थ है तो एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप व जंतु, यानी कि एक ही जगह में आपको जीव जंतु वनस्पति और जल हो, जैव विविधता के अंतर्गत आती है। अब नेक्स्ट देखिए, इकोलॉजी यानी पारिस्थितिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो पारिस्थितिकी तंत्र होगा यहाँ। पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो ए जी टॉन्सले ने किया था। कब किया था? तो उन्नीस सौ आपको पैंतीस में किया था, इसे ध्यान रखेंगे। और पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग आपको रीटर ने किया था, ठीक है। और भारतीय पारिस्थितिकी तंत्र के जनक कहे जाते हैं कौन? तो रामदेव मिश्रा को कहा जाता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। ग्रीन क्लाइमेट फंड बनाया गया तो जलवायु परिवर्तन से सर्वाधिक प्रभावित होने वाले देशों की सहायता करने के लिए बनाया गया कौन? तो ग्रीन क्लाइमेट फंड। पहाड़ों पर काफ़ी नमी व जल होता है, फिर भी यहाँ मरुद्भिद क्यों होते हैं? तो ढलानों के कारण पानी बह जाता है और पौधे द्वारा उपयोग नहीं लिया जाता है। नेक्स्ट देखिए, वन्य प्राणियों के विलुप्तीकरण का कारण है तो प्राकृतिक आवास का नष्ट होना, वन्य प्राणियों का अवैध वाणिज्यीकरण व्यापार, जनसंख्या की तीव्र वृद्धि। पारिस्थितिकी तंत्र के पादपों और प्राणियों के पारस्परिक संबंधों का आधार क्या है? तो पोषण संबंध है, ध्यान रखेंगे। मोरलेम राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित है तो गोवा में है, ध्यान रखेंगे। मोरलेम राष्ट्रीय जो उद्यान कहाँ स्थित है? तो गोवा में है। मरुस्थली भवन किससे होता है? तो बहुत उच्च तापमान और कम वर्षा के कारण आपको मरुस्थली भवन होता है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था से, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी सेबी की स्थापना 1988 में की गई थी और इसे वैधानिक दर्जा कब प्रदान किया गया? तो 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को। 30 जनवरी को शहीद दिवस भी मनाया जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे।
अब नेक्स्ट देखिए, और यह जो प्रतिभूति विनिमय बोर्ड सेबी की स्थापना हुई थी नरसिंहम समिति के सिफारिश पर हुई थी। भारत में सर्वप्रथम बैंकों का राष्ट्रीयकरण 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को किया गया। इस समय कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया? तो 14 बैंकों का, ध्यान रखेंगे, उस समय इंदिरा गांधी का सरकार था। बजट घाटा का अर्थ है तो कुल प्राप्ति एवं कुल खर्चे में अंतर। कहने का मतलब कुल प्राप्ति हुआ आपको दस रुपया और कुल खर्चा हो गया आपको ग्यारह रुपया, तो इसके बीच का जो अंतर माइनस एक आएगा यही बजटीय घाटा कहलाता है। अब नेक्स्ट देखते हैं, मुद्रा अवमूल्यन का अर्थ है, क्या अर्थ है? तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में प्रयुक्त प्रमुख मुद्राओं की तुलना में मूल्य में गिरावट करना अवमूल्यन कहलाता है। और भारत में मुद्रा का अवमूल्यन तीन बार किया गया है। कब कब किया गया है? तो उन्नीस सौ उनचास में किया गया है, उन्नीस सौ छियासठ में किया गया है और उन्नीस सौ आपको इक्यानवे में किया गया है। तीनों डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान रखेंगे। उन्नीस सौ उनचास, उसके बाद उन्नीस सौ छियासठ और उन्नीस सौ इक्यानवे। मुद्रा के मूल्यन का तात्पर्य होता है कि हमारे देश की वस्तुओं का निर्यात काफ़ी मात्रा में बढ़ाना और आयात को महंगा करना, निर्यात को सस्ता करना और आयात को महंगा करना मुद्रा मुद्रा अवमूल्यन का मेन उद्देश्य होता है। भारतीय अर्थव्यवस्था इंडियन इकोनॉमी में भुगतान संतुलन के विपरीत होने की दशा में कौन सा कदम स्थिति सुधारने में सहायक होगा? तो अवमूल्यन सहायक होगा, ध्यान रखेंगे। अवमूल्यन का तात्पर्य समझ चुके हैं। भारत में कर्मचारियों के महंगाई भत्ते निर्धारण करने का आधार होता है तो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक होता है, यानी कि कंज्यूमर कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स होता है। और उपभोक्ता उपभोक्ता जो अधिकार संरक्षण दिवस से कब मनाया जाता है? तो उप मा उप मा प से हो जाएगा पंद्रह, म से क्या हो जाएगा? मार्च हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए पंद्रह मार्च को। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें कौन से सूचकांक मानव विकास सूचकांक एच डी आई के गणना में सम्मिलित किए जाते हैं? तो जीवन प्रत्याशा, शिक्षा और प्रति व्यक्ति आय। और मानव विकास जो सूचकांक है इसकी अवधारणा किसने दी थी? तो पाकिस्तान के थे महबूब उल हक ने दी थी। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। सरकार ने देश में बीमा व्यवसाय के नियमन के लिए किस संस्था का गठन किया है? तो बीमा विकास निगम, ध्यान रखेंगे, इसकी स्थापना किया गया है। भारत में आर्थिक सर्वेक्षण सरकारी तौर पर प्रकाशित किया जाता है तो वित्त आयोग द्वारा। और वित्त आयोग ध्यान रखेंगे किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद आपको 280 में है। वित्त आयोग किस अनुच्छेद में है? और यह वित्त आयोग का काम है केंद्र और राज्यों के बीच में राजस्व का बंटवारा करना। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारतीय रुपए का कितनी बार अवमूल्यन किया गया है? तो वही तीन बार किया गया है। फिर से बताते हैं, उन्नीस सौ आपको उनचास, उन्नीस सौ आपको छियासठ और उन्नीस सौ हो जाएगा इक्यानवे। यह डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखेंगे। देखिए यहाँ प्रश्न अलग से भी पूछ दिया गया है इसमें। अब इसमें नेक्स्ट देखते हैं सामान्य विज्ञान एवं तकनीकी, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
तो स्लीप एपनिया एक भयंकर निद्रा दोष है जिसमें लोग निद्रा में बार बार थोड़ी थोड़ी देर के लिए श्वास बाधित होता रहता है। यह रोग कहलाता है क्या? Sleep apnoea. अस्पताल के किस विभाग में कैथ लैब होगी? तो कार्डियोलॉजी में। और कार्डियोलॉजी में आपको हृदय संबंधी यदि दिल संबंधी बीमारी का पता लगाकर इलाज किया जाता है। स्त्रियों में रजोनिवृत्ति के पश्चात किस हार्मोन का उत्पादन समाप्त हो जाता है? तो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का आपको उत्पादन समाप्त हो जाता है। रजोनिवृत्ति का तात्पर्य होता है कि मासिक धर्म के समय यह हार्मोन सक्रिय रहता है, मासिक धर्म समाप्त होता है तो यह भी कम हो जाता है। सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी विकिरण कारण हो सकता है तो त्वचीय कैंसर हो सकता है, ध्यान रखेंगे। कोरोनरी धमनी रोग जिसे आमतौर पर सीएडी कहते हैं तो एक प्रकार का हृदय रोग है। कौन? तो कोरोनरी धमनी रोग। बायोलॉजिकल रिसर्फेसिंग एक आधुनिक शल्य तकनीक है जिसके द्वारा उपचार करते हैं तो घुटने के जोड़ों का ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई होती है तो व्यक्ति की ऊंचाई की आधी होती है, ध्यान रखेंगे। कहने का तात्पर्य होता है कि व्यक्ति यदि छः फीट का है तो उसे पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए उसे तीन फीट का दर्पण चाहिए, वो भी कैसा? समतल दर्पण। अब नेक्स्ट देखते हैं, इसमें उसी में का भाग है। होमी होमी भाभा पुरस्कार किस क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए दिया जाता है? तो नाभिकीय ऊर्जा। और परमाणु ऊर्जा आयोग की गठन जो इन्हीं की अध्यक्षता में किया गया था कब? उन्नीस सौ आपको अड़तालीस में। नेक्स्ट देखिए, ढालू सड़क पर पत्थर लुढ़काना ऊर्ध्व ऊपर की ओर उठाने से अधिक आसान होता है, क्योंकि तो क्यों होता है? तो पत्थर को लुढ़काने में किया गया कार्य इसे उठाने की अपेक्षा क्या होता है? कम होता है। एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? तो सौर सेल होता है, ध्यान रखेंगे सौर सेल ही होता है। अब नेक्स्ट देखिए, अब खेलकूद से प्रश्न देखते हैं जो कि इम्पोर्टेंट है। खेलकूद, तो सबसे पहले किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने ओलंपिक पदक अपने नाम किया था? तो लिएंडर पेस ने किया था, ध्यान रखेंगे। और ओलंपिक खेल की शुरुआत कब होती है? तो सात सौ छिहत्तर ईस्वी पूर्व में ओलंपिक खेल की शुरुआत होती है। और आधुनिक ओलंपिक खेल की शुरुआत कब होती है? तो इसका तो सभी लोग जानते हैं, अठारह सौ छियानवे यूनान या एथेंस कह सकते हैं, हुआ था। अब नेक्स्ट देखिए, ओलंपिक में भाग लेने वाली भारत की ओर से पहली महिला का क्या नाम था? तो मेरी लीला रो। नेटवेस्ट ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से संबंधित है। कबड्डी के खेल में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सात होती है, सभी जानते हैं। और कबड्डी की शुरुआत कहाँ से होती है? तो भारत से ही होती है। राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो उनतीस अगस्त को मनाया जाता है, मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस पर। आईसीसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो आईसीसी का मुख्यालय ध्यान रखेंगे दुबई में स्थित है। और बनाना किक किस खेल से संबंधित शब्द है? तो फुटबॉल से है।
ओलंपिक म्यूजियम कहाँ स्थित है? तो स्विट्जरलैंड में है ओलंपिक म्यूजियम, स्विट्जरलैंड, ध्यान रखेंगे। हॉकी में कितनी दूर से पेनाल्टी स्ट्रोक मारा जाता है? तो आठ गज से मारा जाता है। भारतीय टेस्ट क्रिकेट टीम के प्रथम कप्तान कौन थे? तो सी के नायडू थे, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें, अब कृषि से आ गया जो कि इंपॉर्टेंट है। तो एग्रोनॉमी का जनक किसे कहा जाता है? तो नाइट्रेट पीटर डी करेंसेंजी को कहा जाता है एग्रोनॉमी का जनक। एग्रोनॉमी में फसलों का आपको अध्ययन से संबंधित है। धान का वनस्पतिक नाम क्या है? तो ओराइजोआ सेटाइवा है। गेहूं का वनस्पतिक नाम क्या है? तो ट्रिटिकम एस्टिवम है। धान का जैविक नाम भी कह सकते हैं, वैज्ञानिक नाम भी कह सकते हैं, वनस्पतिक नाम क्या है? ओराइजोआ सेटिवा। और गेहूं का वनस्पतिक नाम है ट्रिटिकम एस्टिवम। और मक्का का वनस्पतिक नाम क्या है? तो जिया मेजा है। जिया मेज जो है मक्का का वनस्पतिक नाम है। चने का वनस्पतिक नाम क्या है? तो साई साइसर एरिटिनम है चने का वैज्ञानिक नाम। धान में ड्रम कल्चर तकनीक का संबंध है तो पानी की बचत से। धान में ड्रम कल्चर तकनीक का संबंध है पानी की बचत से। अब नेक्स्ट देखिए, दलहनी फसलों के बीज उपचार हेतु कौन सी कल्चर अपनाते हैं? तो यह राइजोबियम अपनाते हैं, ध्यान रखेंगे। पूरे विश्व में कौन सी फसल का कृषि क्षेत्रफल सबसे अधिक है? तो गेहूं का है। किसका है? गेहूं का। जगन्नाथ है तो चावल की उत्परिवर्तित किस्म है। जगन्नाथ क्या है? तो चावल की उत्परिवर्तित किस्म है। करंट के दृष्टिकोण से भी ध्यान रखना है। भारत की पहली जादुई धान किसे कहा जाता है? तो जया को कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। भारत की पहली जादुई धान जया को कहा जाता है। और जया जो है धान की क्या है? बौनी प्रजाति है। क्या है? बौनी प्रजाति, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, अब विविध से देखते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। सतीपति संप्रदाय कहाँ के आदिवासी समुदाय हैं? तो यह गुजरात के हैं। जैन धर्म में त्रिरत्न के अर्थ हैं तो सम्यक सम्यक श्रद्धा, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण जैन धर्म के त्रिरत्न हैं। मदर टेरेसा द्वारा स्थापित धर्म संघ कहलाता है तो मिशनरी ऑफ चैरिटी कहलाता है मदर संघ द्वारा स्थापित धर्म संघ। और मदर टेरेसा का जन्म कब हुआ था? तो 1910 में हुआ था। कहाँ हुआ था? तो अल्बानिया में हुआ था। कहाँ हुआ था? अल्बानिया में, ध्यान रखेंगे। और इन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया कब? तो उन्नीस सौ आपको उनासी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। शांति का नोबेल पुरस्कार इन्हें दिया गया था। कंबला खेल कहाँ का खेल है? तो कंबला खेल जो है कर्नाटक का है, ध्यान रखेंगे। ऑप्शन हो जाएगा इसका कंबला कर्नाटक, कंबला कर्नाटक। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें, मात्र 16 वर्ष की आयु में किसको गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर ने कथक सामग्री कहकर गौरवान्वित किया था? तो सितारा देवी को। कितने वर्ष की आयु में? 16 वर्ष के। और कथक जो है आपको उत्तर भारत का शास्त्रीय नृत्य है, इसे भी आप ध्यान रखेंगे। जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रतों में महावीर स्वामी ने पांचवें व्रत के रूप में जोड़ा तो ब्रह्मचर्य को। और पार्श्वनाथ जो थे आपको तेईसवें तीर्थंकर थे। कौन तीर्थंकर थे? तेईसवें। और नेमिनाथ कौन थे? नेमिनाथ बाईसवें थे। और ऋषभ देव जो थे, ऋषभ देव जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे, ध्यान रखेंगे। और जो महावीर स्वामी थे तो यह चौबीसवें तीर्थंकर थे। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तीर्थंकरों से प्रश्न पूछे जाते हैं।
और कुदऊ सिंह किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो सभी लोग जानते हैं, पखावज बजाते हैं। बम्बू नृत्य किसका आदिवासी नृत्य है? तो कुकी नगांव का। और कुकी नगांव का तात्पर्य बम्बू नृत्य मणिपुर में होता है और कुकी जो जनजाति है मणिपुर में ही पाई जाती है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, गौर नृत्य किस जनजाति से संबंधित है? तो मुड़िया जनजाति से संबंधित है। कौन? गौर नृत्य। महात्मा बुद्ध द्वारा गृह त्याग की घटना क्या कहलाती है? तो महाभिनिष्क्रमण कहलाती है। ध्यान रखेंगे, महात्मा बुद्ध द्वारा गृह त्याग की घटना क्या कहलाती है? तो महाभिनिष्क्रमण। इनका जन्म कब हुआ था? तो पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व हुआ था, ध्यान रखेंगे। इस तरह से आपको 110 प्रश्न के लगभग में आपको करा दिए गए हैं सभी विषय से। प्रत्येक दिन इस तरह से आपका कम ही समय में रिवीजन हो जाएगा। आप क्यूज में जाइएगा तो 20 या 22 मिनट में आप इतने अधिक क्वेश्चन नहीं पढ़ सकते हैं और वह भी एक उत्कृष्ट प्रकार के प्रश्नों को इसमें सम्मिलित किया गया है। आपको कब सेट चाहिए आप कमेंट करके हमें बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।